हाल ही में सुच्छता दिवस मनाया गया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की इस योजना पर टोईलेट एक प्रेम कथा जैसी फिल्में भी बनी केंद्र सरकार की इस योजना को दो साल हो गये हैं पर बीजेपी शासित उत्तर प्रदेश की राजधानी में ही एक छेत्र है निजामपुर्व मलहौर जहां साड़े चार सो परिवार ऐसे हैं जिनके यहां अभी भी शोचाले की कोई व्यवस्था नहीं है। यहां की लोगों ने इसके लिए प्रदान से भी बोला और कई बार कंप्लेन भी की लेकिन उस पर की गए कारवाई केवल कागजों तक ही सीमित रहे गई। जाते हैं है अब लका उन्हें असर इस गाओं के लिए कुछ नहीं किया है वो तो देख रहा है रोट भी नहीं बनी आसक तक तुम देख वहां बल्लब सौचाले से लेकि कुछ भी उन्हें प्रधान जी ने आस्ता कभी जाका नहीं है अच्छा अला प्रधान जी ने आस्ता कभी गाओं प्रधान जी से किया है तो प्रधान जी ने क्या बोला है अभी तक कोई वो रिस्पॉंस नहीं है कुल लोगों आया एक दो लोग का बाकिरों काया नहीं है लगभाग इस गाओं में कितने लोग होंगे लगभाग जिनके घरों में नहीं बनी है जो खेट के लोड़ करें नहीं है जो दो दाइसो गुपर आए लगभाग बहुट बढ़ा अब बहुत बढ़ा नहीं है तो कहां युआ है इसा फॉर फॉर यहां जो फॉर नहीं हो पॉर आज पूद करना चाहिए तो कि कि अ पर अब जाता है फारम समने भरते हैं चार-पांच शकर जो हैं भर लिये अप्रोस जान दो साल लगभग होने को है नमंबर की दो साल जाने नमंबर की दो साल जाने जहां पर तीन पुरवया तो जी इसको नाम बदा की दो साल में काफी काम कर दिया है जाली निर्मार कर आया है इंटर लाकिन मुला काम चल रहा है जो चाले के लिए अप्लाई किया है लेकिन नाम यहां जो लो मतलब इसके सर्वे किया गया था इसकी युक तक लिए लिए तेकिन जो है जब वहां पर हम लोगों ने शुची भेजी तो वहां 134 नाम सेलेक्ट हो के आगे आगे पाकी तनी कप तक मेंशन हो पाएंगे भी तो कोई ब्यूरा मिया है जो है यहां पर मतलब कोई वह नहीं हुआ तरही कहां रोट सही होती है गड़्धी ते लेकिन काती काम करा दिया गया है लेकिन अजी भी अमनों के कब से कम तीन साल है और जो चाहेंगे पूरे जो है अच्छी प्रीके से अपना गाउं स्वच्छ रह देश दुनिया की ख़बरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चानल दे राइजिंग निउस और लोगाउन करें www.therisingnews.com पर धन्यवाद